हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है विजडम के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म के ऊपर। मैं नितिन शर्मा आप सभी का स्वागत करता हूं और स्वागत आप सभी का इवनिंग बूस्टअप सीरीज के अंदर, इवनिंग डोज ऑफ नर्सिंग के अंदर। डेली शाम को सात बजे आपके लिए इंपॉर्टेंट मैं टॉपिक लेकर आता हूं और आज का जो टॉपिक रहने वाला है, थंबनेल के अंदर आपको नजर भी आ रहा है कि सर ये बच्चा है और बच्चे के साथ एक नाल जुड़ी हुई है, ठीक है, और कि सर ये क्या है, तो आप सभी लोग कमेंट भी कर सकते हैं कि सर ये हमें क्या दिखा रहे हैं, क्या आपको नजर आ रहा है। फटाफट से आप लोग कमेंट कर दीजिए, अपने सभी दोस्तों तक शेयर कर दीजिए इस वीडियो को। बात करते हैं कि सर ये हमें दिखाई दे रहा है कि बच्चे के अंदर जो ये चीज जुड़ी हुई है वो चीज क्या है दोस्तों, umblicalcord. क्या है? Umbilical cord. तो बेसिकली आज का जो टॉपिक रहने वाला है वो क्या रहने वाला है कि क्या होता है umblicalcord, क्या काम करता है, सर कितनी इसकी लेंथ होती है, इन सभी के बारे में मैं आपको बताऊंगा और वीडियो भी आपको मैं दिखाने वाला हूं। तो करते हैं आज का सेशन स्टार्ट बिना किसी देरी के, लेट नहीं होना है दोस्तों, और उसी के आगे हम कंटिन्यू करने वाले हैं। सबसे पहले मैं आपको बताऊंगा कि सर umblicalcord का दूसरा नाम क्या होता है। आज हम किसके बारे में पढ़ने वाले हैं? Umblicalcord के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। चलेगा, आपको यदि एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे कि umblicalcord का दूसरा नाम क्या होता है या इसे किस नाम से हम जानते हैं, तो आपका आंसर क्या रहेगा कि सर इसे फ्यूनिस के नाम से भी जाना जाता है। किस नाम से जानते हैं? फ्यूनिस के नाम से भी जाना जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, एक बार एग्जाम के अंदर पूछा हुआ क्वेश्चन है कि सर ये umblicalcord जो होता है ये क्या काम करता है, है ना। तो यदि आपको क्वेश्चन पूछे कि ये कनेक्शन प्रोवाइड करवाने का काम करता है, इट इज ए कनेक्शन, कि सर ये किसके बीच में कनेक्शन करता है? आपने बोला कि सर कनेक्शन करता है, लेकिन ये umblicalcord किसके बीच के अंदर कनेक्शन करने का काम करता है? आप बोलोगे प्लेसेंटा और फीटस के बीच में। किस किस के बीच में? Connection between placenta and foetus. कि सर प्लेसेंटा और फीटस के बीच के अंदर कनेक्शन प्रोवाइड यदि आपको करवाना है, जॉइंट यदि आपको प्रोवाइड करवाना है, तो ये काम कौन करता है सर? ये हमारा umblicalcord करता है। फिर आपको एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछेगा कि सर इसकी शेप कौन सी है, ठीक है। यदि आपको क्वेश्चन पूछे जाए कि सर यहां पर हमें शेप जो है वो कौन सी देखने को मिलती है, आप बोलोगे टी शेप। कौन सी शेप?
W H A R T S O N, Wharton jelly जो है ये बॉडी स्टोक क्या करती है दोस्तों, कंटेन करके रखती है, ठीक है। कि सर ये किससे कवर्ड होती है, या आपका जो umblicalcord है ये किससे कवर्ड होता है, या हम बोल सकते हैं किस चीज से कवर्ड रहता है। आप बोलोगे कि सर एमनियोटिक एपिथेलियम से कवर रहता है। किससे रहता है? एमनियोटिक एपिथेलियम से क्या रहता है दोस्तों, कवर रहता है। Is that clear? सारे इंपॉर्टेंट आपको पी पॉइंट बता रहा हूं, एग्जाम के अंदर क्या-क्या क्वेश्चन बनेगा आपको लिख लेने हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन जो बनता है कि सर हमारे यहां पर ब्लड सप्लाई के लिए क्या चाहिए, ब्लड वेसल्स चाहिए। umblicalcord को यदि ब्लड सप्लाई देनी है तो यहां पर भी सर ब्लड वेसल्स चाहिए, बोले तो अम्बिलिकल वेसल्स चाहिए। क्या चाहिए? अम्बिलिकल वेसल्स। और एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछे आपको कि सर जो अम्बिलिकल वेसल्स, अच्छा अम्बिलिकल वेसल्स के अंदर दोनों आ गई, अम्बिलिकल आर्टरी भी आ जाएगी और अम्बिलिकल वेन भी आ जाएगी क्योंकि ब्लड वेसल्स है। कि सर जो अम्बिलिकल वेसल्स जो होती है वो कहां से ओरिजिनेट होती है, आर ओरिजिनेट कि माता जी से बोले तो मदर की साइड से जो है उसका ओरिजिनेशन होता है या फीटस की साइड से ओरिजिनेशन होता है। फटाफट से आपको भी कमेंट करके बताना है कि सर ये फीटस से ओरिजिनेशन होती है या मदर से। मैं देखना चाहता हूं कि क्या आपका नॉलेज इंप्रूवमेंट हो रहा है। यदि हो रहा है तो आपका कमेंट आना चाहिए फटाफट से कि अम्बिलिकल वेसल्स जो होती है वो कहां से ओरिजिनेट होती है, ओरिजिनेटेड फ्रॉम, आंसर दीजिए कहां से ओरिजिनेशन हमें देखने को मिलता है। आप बोलोगे फीटस से, ठीक है। और ये एग्जाम के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है। Is that clear कि सर कहां से इसका ओरिजिनेशन हमें देखने को मिलता है, फीटस से इसका ओरिजिनेशन देखने को मिलता है। Is that clear? फिर बारी आती है सर वेसल्स। आपने ये बोला था कि सर वेसल्स पाई जाती है, है ना, यही बोला था अभी, क्या पाई जाती है, वेसल्स पाई जाती है। अब सर यहां पर वेसल्स की बात करते हैं तो यहां पर इनिशियली कितनी टोटल नंबर ऑफ वेसल्स होती है, initially total number of vessels बताइए, कमेंट कर दीजिए कि सर शुरुआत के अंदर टोटल कितनी ब्लड वेसल्स हमें देखने को मिलती है umblicalcord के अंदर। आप बोलोगे चार वेसल्स होती है। कितनी होती है? चार वेसल्स हमें देखने को मिलती है। अच्छा सर चार कौन कौन सी होती है? दो दो होती है, दो अम्बिलिकल आर्टरी होती है, दो अम्बिलिकल वेन होती है। Is that clear कि सर शुरुआत की अवस्था के अंदर जब डेवलपमेंट होता है तो चार वेसल्स हमें देखने को मिलती है, दो अम्बिलिकल आर्टरी होती है, दो अम्बिलिकल वेन हमें देखने को मिलती है। लेकिन ये तो सर बात थी इनिशियली, लेकिन सर आफ्टर फोर मंथ के बाद में सर लोचा पड़ जाता है।
आफ्टर फोर मंथ, अब चार महीने के बाद के अंदर सर खेल जो है वो अलग हो गया। क्या खेल हो गया कि आफ्टर फोर मंथ के बाद में टोटल ब्लड वेसल्स कितनी रिमेन रहती है, रिमेन कि सर आप बोलोगे तीन वेसल्स ही पाई जाती है। अरे भैया जी यहां पर लंका लग गई कि सर आफ्टर फोर मंथ के बाद में कितनी वेसल्स रह जाती है, तीन वेसल्स रह जाती है, दो अम्बिलिकल आर्टरी रह जाती है और एक अम्बिलिकल वेन रह जाती है। इज दैट क्लियर कि सर टोटल कितनी रह जाती है, दो अम्बिलिकल आर्टरी और एक अम्बिलिकल वेन जो है हमें देखने को मिलती है। ये इनिशियली तो मैंने आपको बता दिया कि सर चार होती है, लेकिन आफ्टर फोर मंथ के फोर मंथ के बाद में तीन रह जाती है। अब क्वेश्चन ये बनता है कि सर कौन सी डिसअपियर होती है यहां पर, तो आप बोलोगे राइट अम्बिलिकल वेन जो होती है वो डिसअपियर हो जाती है। इज दैट क्लियर? कौन सी? राइट अम्बिलिकल वेन। क्वेश्चन पूछे कि सर कौन सी वेन, राइट अम्बिलिकल वेन जो होती है वो क्या हो जाती है दोस्तों, यहां से डिसअपियर हो जाती है या अवशेष के तौर पर हमें देखने को मिलती है। ठीक है, इज दैट क्लियर या नोट? अरे यस या नो कि सर कौन सी वेन डिसअपियर हुई, तो टोटल तो चार होती थी इनिशियली, लेकिन सर बाद के अंदर बची कौन सी, सर एक चली जाती है, कौन सी, राइट अम्बिलिकल वेन जो होती है वो डिसअपियर हमें देखने को मिलती है। बहुत सारों का डाउट ये होगा कि सर जो आपने अभी ये बताया कि अम्बिलिकल एक तो आर्टरी आपने बताई और एक अभी आपने बताया कि अम्बिलिकल वेन होती है, दो चीजें बताई। अब आपको ये नहीं पता कि सर फीटस की साइड से कौन सी आती है और मदर की साइड से कौन सी आती है, तो ध्यान रखना अम्बिलिकल आर्टरी जो होती है वो किस डायरेक्शन के अंदर जाती है। आप फटाफट से कमेंट कर दीजिए। यहां पर ये रहा डायरेक्शन, यहां पर हेडिंग लिख लेना डायरेक्शन। आपको क्वेश्चन पूछे कि सर कौन सी डायरेक्शन के अंदर होती है, कि सर अम्बिलिकल आर्टरी जो होती है वो कौन सी डायरेक्शन के अंदर हमें देख, देखने को मिलती है। आप बोलोगे सर प्लेसेंटा से लेकर फीटस। कमेंट में आपका देखना चाहूंगा कि कौन-कौन यहां पर कमेंट करने वाले हैं, तो ध्यान में रखिएगा। अमल, सॉरी, अम्बिलिकल, सॉरी, सॉरी, अम्बिलिकल वेन लिखना यहां से, ये होती है प्लेसेंटा टू फीटस, ठीक है, ये होती है प्लेसेंटा से लेकर फीटस की तरफ। कि अम्बिलिकल वेन जो होती है, अम्बिलिकल वेन की डायरेक्शन प्लेसेंटा से लेकर फीटस तक हमें देखने को मिलती है, लेकिन अम्बिलिकल आर्टरी उल्टा कर देना, फीटस टू प्लेसेंटा होती है। क्या होती है? फीटस टू प्लेसेंटा हमें देखने को मिलती है। दोनों के बीच के अंदर क्वेश्चन पूछा हुआ है, अम्बिलिकल आर्टरी के बारे में पूछे तो डायरेक्शन कैसे होगी, फीटस टू प्लेसेंटा हमें देखने को मिलती है। अम्बिलिकल वेन के बारे में पूछेगा तो प्लेसेंटा से फीटस की तरफ हमें देखने को मिलती है।
आई होप सबको समझ में आ गया होगा। तो कुछ डायग्राम मैं आपको दिखा देता हूं क्या क्या चीज हम यहां पर देख रहे हैं, ठीक है। ये बच्चा है और बच्चे के अंदर ये प्लेसेंटा है, प्लेसेंटा से ये umblicalcord जुड़ा हुआ है बच्चे की तरफ, यूट्रस हो गया बिल्कुल सर। इस डायग्राम के अंदर देख सकते हैं ये प्लेसेंटा है और प्लेसेंटा के थ्रू ये बच्चा जुड़ा हुआ है umblicalcord. ये देखिए दो अम्बिलिकल आर्टरी है, एक अम्बिलिकल वेन है क्योंकि एक तो सर चल बसी, और ये umblicalcord है जिससे ये जुड़ा हुआ है। तो इसका मतलब आपको अच्छी तरीके से इस डायग्राम के अंदर भी नजर आ रहा होगा। इस डायग्राम को समझने के लिए एक वीडियो मैं आपको प्ले करता हूं, इसके अंदर हम देखते हैं बच्चे का डेवलपमेंट जब होता है, फीटस का जब डेवलपमेंट होता है तो स्पर्म भागते हैं भैया ओवम के पास, ठीक है, और जाएंगे जाएंगे धीरे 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 और पहुंच गए जहां पर इसको जाना था और फर्टिलाइजेशन कर दिया सर, ठीक है। अब ये देखिएगा सर, ये इतने सारे स्पर्म भाग रहे हैं ओवम के पास, ओवेरी के पास, ये देखिए। और यहां से देखिए यहां ओवेरी थी और ओवेरी से ओवम निकलता है, अंडा निकलता है और ये निकल गया अंडा दोस्तों, ये देखिए, और यहां से रिलीज हो गया। और ये देखो भैया जी, ये सेकेंडरी oocyte निकलकर भाग चुका है, रप्चर हो चुका है और ये जा रहा है कहां पर, तैयार हो चुका है, ये देखिएगा। और ये आ गया फैलोपियन ट्यूब के अंदर। फर्टिलाइजेशन होने के लिए आप सभी जानते हैं एम्पुला वाले पोर्शन के अंदर फर्टिलाइजेशन होता है। ये हेयर लाइक स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिल रही है जो मूवमेंट यहां पर करवाती है इस ओवम को, और ये स्पर्म भाग रहे हैं ओवेरी की तरफ, ठीक है, ओवम की तरफ। और ये देखिएगा ये स्पर्म रीच हो चुके हैं, पहुंच चुके हैं, अब फर्टिलाइजेशन होगा। Is that clear? ये थ्री डी एनिमेशन है, मैं फीटल का डेवलपमेंट बता रहा हूं किस तरीके से बच्चे का डेवलपमेंट होता है। ये स्पर्म पहुंच रहा है ओवेरी के अंदर और फर्टिलाइजेशन करेगा, ये अंदर घुस गया दोस्तों। Is that clear? ये देखिए फर्टिलाइजेशन हो गया, जाइगोट बन चुका है दोस्तों, और ये जाइगोट आगे जाएगा कहां पर सर, इंप्लांटेशन के लिए जाएगा। ये देखो जाइगोट बन चुका है, अब हम जाएंगे, हम जहां पर जाएंगे वहां पर इंप्लांटेशन होगा, बोले तो प्लेसेंटा के साथ जुड़ने वाला है, ठीक है, क्या जुड़ने वाला है, प्लेसेंटा के साथ जुड़ने वाला है। अब ये आगे गया प्लेसेंटा के पास में, अब धीरे धीरे यहां पर ग्रोथ होने लग गई है। ये देखिए जाइगोट, मोरुला, ब्लास्टुला, आप सभी जानते हैं स्टेजेस धीरे धीरे बढ़ती है, बच्चे के अंदर डेवलपमेंट आपको देखने को मिलेगा। और ये धीरे धीरे यहां पर देखिए डेवलपमेंट हो चुका है और इंप्लांटेशन हो गया है दोस्तों।
इंप्लांटेशन हो गया। अब umblicalcord यहां पर देखिएगा आपको अच्छी तरीके से डायग्राम, ये देखो बच्चा धीरे धीरे ग्रो कर रहा है और इधर से ये देखो umblicalcord जो है इधर से आ रहा है, जहां पर बच्चे के थ्रू पहुंचेगा खाना दाना पानी सब लोग। Is that clear? तो ये देखिए ये umblicalcord आपको नजर आ रहा होगा, ये umblicalcord प्लेसेंटा के थ्रू जुड़ा हुआ है। आई होप ये सबको समझ में आ गया होगा। अरे बोलो यस या नो, सभी को समझ में आ गया होगा कि umblicalcord क्या होता है। इसके बारे में मैंने आपको अच्छी तरीके से समझा दिया है। छोटा सा टॉपिक था, बहुत सारे क्वेश्चंस एग्जाम्स के अंदर बनते हैं। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा। यदि आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो फटाफट से आप कमेंट करके जरूर बताना कैसी लगी आपको क्लास, और सभी अपने दोस्तों तक पहुंचा दीजिएगा इस वीडियो को। और छोटे शाम को डेली सात बजे आपके लिए एक छोटा छोटे वीडियो मैं लेकर आता हूं ताकि आप बूस्ट कर सके अपने लेवल को। Thank you so much to all, bye bye and take care.